जय हिंद। Coast Guard वाले सभी स्टूडेंट तैयार हो जाएं। क्लास नंबर पांचवा आपके सामने आ गया है। आपको पता है कि जीके और साइंस की धुआंधार प्रैक्टिस चल रही है, चार वीडियो ऑलरेडी हो चुके हैं। यहाँ पर मेरा जो उद्देश्य है वो ये है कि मैक्सिमम क्वेश्चंस का आपको प्रैक्टिस करा दे, ताकि एग्जाम में आप जाएँ तो क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्टली हूबहू क्वेश्चन फंसे। ठीक है, तो आइए चलते हैं यहाँ पर इसी सीरीज़ में अगला आपके सामने जो क्वेश्चन है वो ये है कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस कारण वापस लिया था। ऑप्शंस आपके सामने हैं और मैं प्रत्येक क्वेश्चन को दो बार पढ़ूंगा। हाँ, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस कारण वापस लिया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। ऑप्शन नंबर ए यदि आपने चुना है तो बिल्कुल सही है, चौरी चौरा कांड। अब देखिए हुआ ये था कि असहयोग आंदोलन जो है कि ये महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1920 में चलाया गया था। ये पूछता है कई बार, कब चलाया गया था? 1920, मतलब 1920 में चलाया गया था। कब चलाया गया था असहयोग आंदोलन? 1920 में। एक चीज़ हो गया। दूसरी चीज़ हो गया कि असहयोग आंदोलन क्यों छोड़ा गया, तो चौरी चौरा कांड के वजह से छोड़ा गया। क्वेश्चन ये भी पूछता है कि चौरी चौरा कांड कब हुआ था, बताइए। तो चौरी चौरा कांड जो है वो हुआ था चार फरवरी, चार फरवरी उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी टू में, उन्नीस सौ बासठ में, चार फरवरी उन्नीस सौ बासठ में चौरी चौरा कांड हुआ था, जिससे दुखी होकर के महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्या कर दिया था, वापस ले लिया था। अगला है, असंभव शब्द मूर्खों के शब्दकोश में पाया जाता है, यह प्रसिद्ध उक्ति किसकी है? असंभव शब्द मूर्खों के शब्दकोश में पाया जाता है, यह प्रसिद्ध जो उक्ति है वो किसने कहा है, बताइए। अगर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपने चुना है नेपोलियन, तो बिल्कुल सही चुना है। अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा बढ़िया सा क्वेश्चन है कि एच टी एम एल पेजों के संग्रहण संग्रह से क्या बनता है? H T M L page के संग्रह से क्या बनता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही है, वर्ल्ड वाइड वेब। देखिए H T M L page मिलकर के एक वेब पेज का निर्माण करते हैं जो वर्ल्ड वाइड वेब का हिस्सा होती है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए जब ये धुआंधार प्रैक्टिस होती है तो हम डिटेल नहीं बताते, सीधे क्वेश्चंस पढ़ते हैं और आपके आंसर का इंतजार करते हैं और फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि अम्लीय वर्षा किस कारण होती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। हमने पूछा है कि अम्लीय वर्षा किस कारण होती है। अगर आपने चुना है option number D S two S O two और एन ओ टू, तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है अगला कि मनुष्य की छाती से ऊंचे 30 सेंटीमीटर या इससे अधिक परिधि वाले पौधे की पहचान किस रूप में की जाती है? एक बार फिर से, मनुष्य की छाती से ऊंचे 30 सेंटीमीटर या इससे अधिक परिधि वाले पौधों की पहचान किस रूप में की जाती है? अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही है, औषधीय बूटी के रूप में किया जाता है। अगला है कि त्वचा पर काटने वाले मच्छरों की गतिशील अंगों के रूप में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? त्वचा पर काटने वाले मच्छरों की गतिशील अंगों के रूप में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? तो इनकी तीन जोड़ी टांगें होती हैं।
अगला देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार रिपीट किया गया है। 1930 में पहली बार राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित की, किए गए थे? 1930 में पहली बार राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि कनाडा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है कि मुख्यतया आम्र बागों यानी मैनग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? कहाँ पाए जाते हैं? तो ये है option number C, Sundarban delta. देखिए यहाँ पर बंगाल टाइगर भी पाए जाते हैं, सुंदरबन डेल्टा। क्लियर। नेक्स्ट है कि कौन सी नदी, कौन सी नदी बांग्लादेश में पद्मा नाम से जानी जाती है? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके आयोग द्वारा पूछा जाता है कि कौन सी नदी बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानी जाती है। तो that is Ganga river, option B is right here. Next question है कि महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है जमाली, तो बिल्कुल सही है। क्लियर। नेक्स्ट है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक संख्या में पाई जाती है? क्वेश्चन है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक संख्या में पाई जाती है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी, यानी कि गोंड जनजाति जो है कि भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, मतलब ये इस जनजाति के लोग अधिक होते हैं। क्लियर। पश्चिमी राजस्थान की मृदा में किसका अधिक अंश होता है? पश्चिमी राजस्थान की मृदा में किसका अधिक अंश होता है? तो कैल्शियम का अधिक अंश होता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि एंजाइम की गतिविधि किसके परिवर्तन से नियंत्रित हो सकती है? एंजाइम की गतिविधि किसके परिवर्तन से नियंत्रित हो सकती है? तो वो है पीएच, पीएच की वजह से नियंत्रित हो सकती है। अगला है कि प्रोटीन किससे पचता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, देखने में छोटा है लेकिन अगर आपको नहीं आएगा तो ये क्वेश्चन आपको फंसा सकता है एग्जाम में। तो प्रोटीएज नामक एंजाइम के द्वारा पचता है प्रोटीन। प्रोटीन कैसे पचता है? प्रोटीएज, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्रोटीएज नामक एंजाइम से प्रोटीन पचता है। तो प्रोटीन और प्रोटीएज नाम सेम सेम है, इसको याद रखेंगे, पूछता है कई बार। अगला है कि पीलिया रोग किससे प्रभावित करता है? पीलिया रोग किसे प्रभावित करता है, मतलब कौन सा रोग है, मतलब पीलिया अगर रोग आपको हो गया तो कौन सा अंग आपका प्रभावित हो जाएगा? That is यकृत, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि आवधिक सारणी में निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे भारी होती है? आवधिक सारणी में निम्नलिखित में से कौन सी धातु भारी होती है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? आजमियस संघनतम, यहाँ पर option A O S. Next question है कि हास्य गैस का रासायनिक फार्मूला क्या है? हास्य गैस का रासायनिक फार्मूला क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है N O N two O. क्या है? N two O. Next question dear student यहाँ पर है आपके सामने, जी यू आई किसका संक्षिप्त रूप है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। जी यू आई किसका संक्षिप्त रूप है, यानी कि जी यू आई का फुल फॉर्म पूछा गया है।
तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। एक बार फिर से देख लीजिए, graphical user interface, option number A, graphical inter user, graphical user interface, graphical user interface. अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट है कि भांगड़ा कहाँ का नृत्य है? भांगड़ा कहाँ का नृत्य है? तो ऑप्शन नंबर डी है यहाँ पर पंजाब। भांगड़ा जो है पंजाब का नृत्य है। तो डियर स्टूडेंट, आज हमने लगभग लगभग 20 क्वेश्चन आपको कराए और उम्मीद है कि आपका 20 में से कम से कम 15 क्वेश्चन तो ज़रूर सही रहा होगा। आपका कितना क्वेश्चन सही था आप इस बात को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और आपकी हमसे क्या-क्या अपेक्षाएं हैं, मतलब क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। हम आप सभी के कमेंट्स पढ़ते रहते हैं। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम पर जरूर जुड़ें। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आपको पता है T H E the S U D H double E R P A N D E Y the Sudheer Pandey आपको सर्च करना होता है। जब आप टेलीग्राम पर जुड़ जाते हैं तो हम इस प्रकार के क्विज आपको बीच-बीच में दिया करते हैं ताकि आपका जो जीके का रिवीजन है वो होता रहे और साथ ही साथ आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता रहे। तो एक बार फिर से जय हिंद, वंदे मातरम और मोटिवेटेड रहिए। देखिए बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन होने वाला है आने वाले समय में। अगर आप खुद को तैयार नहीं रखेंगे, एक एक दिन बहुत इंपॉर्टेंट है डियर स्टूडेंट। अगर एक दिन आप पढ़ाई नहीं करते हैं तो आप सिर्फ एक कदम ही वापस नहीं जाते हैं, बल्कि जितने लोग फॉर्म भरे हैं, मान लेते हैं कि 1 लाख लोग अगर फॉर्म भर-, भरे हुए हैं फॉर्म को, तो आप 1 लाख कदम पीछे होते हैं अगर एक दिन आप अपना एक कदम रोकते हैं, कदम आगे नहीं बढ़ाते हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ें आपको बहुत अपनी लाइफ में इंपैक्ट डालेगी, इसलिए daily continuity is better than fastly. आपको डेली पढ़ना है, कंटिन्यू रहना है, ठीक है। उम्मीद है कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।